कि मन बहुत अनमना है चले आईए मन बहुत अनमना है चले आईए गीत की प्रार्थना है चले आईए मन बहुत अनमना है चले आईए गीत की प्रार्थना है चले आईए वा आस्मों के उमरते हुए छंद में मौन की बेंजना है चले आईए बहुत चंदन रामेले, चले भाँ चाइए यहाइए, आपके जोर्दा तालुमियम के साथ, दThere के खूब सूरब गीतका नहीं से वह खूब्षूरत है जेंसे कहा देश के खूबसूरत गीतका वी चार-पांच खूबसूरत महिलाएं चलीekkja नहीं उदर से क्या बात है इस बात का मुझे बहुत दुख है लेकिन खेर कोई बात नहीं गीत कव वापस आएगे पांच गहीं पचास आएगे चलिए संचालक जी वैसे आपके मुझे शक्कर बहुत बढ़िया सुन रहे हैं ये मदर इंडिया के लोग मैं मदर इंडिया के तमाम सुनिल्दत और नर्गिश जो भी हैं मैं सब को प्रडाम करता हूं क्या बात है और राकेश जी अधर बैठे हुए हैं मैं इन्हें सर्ताज मिया को जिन्होंने अपने आतंगवादी बेटे की लाश को लेने से इंकार कर दिया एक पर उसके सम्मान में आपजोरदार तालियां बजाएं जिसने कहा कि मेरा वो बेटा आतंगवादी है तो फिर जो देश का नहीं हुआ वो मेरा भी नहीं होगा तो एक शेर य नहीं मानी गई ये बात तो नुक्सान सबका है क्या वात है साब चब्भी जनवरी थी तमाम लोगों ने बड़ी-बड़ी कविताएं लिखी मैंने चार पंक्तियां लिखा सुनेगा भईया स्वागत है स्वागत है स्वागत है कि कल ती रंगे ने कहा था मुझ से मेरी बातों पे हैतबार करो सुनेगा मैं बहुत स्लोली स्टार्ट होता हूँ और अगर मैं अपने मूड में आ गया धिरे-दिरे आप लोग लाएंगे आप ही हैं ये सुरोता हैं ये किसी भी कवी को चाहें तो अपने अपना प्यार देके तो आप लिए नरेन्द मोदी बना सकते हैं चाहे तो राहूल गांदी बना सकते हैं चाहें तो जिवाल बना सकते हैं बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है और देश से प्यार बाद में करना पहले एक दूसरे से प्यार करो क्या बात है चंदन भाई बाद बढ़िया देश से प्यार बाद में करना पहले एक दूसरे से प्यार करो पहले एक दूसरे से प्यार करो आईए इन्होंने बताया कि मैं प्रेम का कवी हूँ मैं चाहता हूँ कि थोड़ी देर के लिए भाई आप हमें देख लीजे मॉइल बाद देख लीजेगा यह जिस यह बच्चा जिसकी भी मूल जो है पांडूलिपी हो मैं चाहता हूँ कि इस बच्चे के जो भी मौलिक माता पिता है यह अपने बच्चे को यह मानते हैं कि यह देश का बविश्त है लेकिन हमारा वर्तमान अभी चोपड कर सकता है तो इस बच्चे को ज़रा सा आप ले ले जो भी इसके माता पिता है मैं प्रेम का कवी हूँ और सच बताता हूँ कि आप मुझे देख के भी अंदाजा लगा सकते हैं कि मैं प्रेम के अलावार कुछ कर भी नहीं सकता बहुत बढ़िया है चाय करने लाइक हो चाय करने लाइक नहीं हूँ अभी करते हैं सुनिएगा कि महबत में हैं कितने घम यह हम बतला नहीं सकते महबत में हैं कितने घम यह हम बतला नहीं सकते यह होती भी उसी से है जिसे हम पा नहीं सकते कि जवान लोग तो आपे में नहीं होते हैं जवान लोग तो आपे में नहीं होते हैं इसी लिए ही मुनाफे में नहीं होते हैं जवान लोग तो आपे में नहीं होते हैं इसी लिए ही मुनाफे में नहीं होते हैं बुजर्ग होने पे होती है मुहबत सच्ची कभी तलाक बुढ़ा पे में नहीं होते हैं कभी तलाक बुढ़ा पे में नहीं होते हैं बहुत बहुत शुक्रिया कि सफर में लोग कहां साथ साथ चलते हैं कि सफर में लोग कहां साथ साथ चलते हैं बिना बताए ही सब रास्ता बदलते हैं बिना बताए ही सब रास्ता बदलते हैं और काश इनसान भी इनसान से ऐसे जलता चराग जिस तरह इक दूसरे से जलते हैं आपको तालियां बलते हैं बाई इतने सुन्दर गीत के लिए यह कविता अच्छी थी आला कि तालियां आपके कम बजी हैं बिए ज़कित टोर संधर कीके की है कि नहीं वादीन मेरा ही दुर बहा है की ह guiding मोजे यह नहीं लग रहीं बच्चे आ रहे यह भेजे जा रहे हैं चले कोई बात नहीं, बच्चे हैं, आचानक ही आते हैं, सुने, एक बार जोड़दार था नहीं, बजाते हैं, जबर्दस्त, इसका एक को थोड़ा कुछ कम करो, कि अधित सुनाओं भी या? आप अधित सुनाता हूं, मैं आपको कुल मिला के सवादो या पौने तीन गित सुनाना चाहता हूं, वास पौने तीन है, ठीक है आप सुनेगा, राकेश भी आ सुनेगा, कि रास्तान लायक नहीं था मगर, क्या वादो, कि रास्तान लायक नहीं था मगर, तुमने आवाज दे दी, तो आना पड़ा, रास्तान लायक नहीं था मगर, तुमने आवाज दे दी, तो आना पड़ा, क्योंकि रिश्ता ही तुमसे है ऐसा मेरा, जो नहीं चाह कर भी, निभाना पड़ा, रास्तान लायक नहीं था मगर, कि विश्न को राम का, रूप धरना पड़ा, और फिर श्याम का, रूप धरना पड़ा, विश्न को राम का, रूप धरना पड़ा, और फिर श्याम का, रूप धरना पड़ा, और श्यवको देवत्व का, त्याग करना पड़ा, देह लेकर सती की भटकना पड़ा कि प्रेम ही है कि जिसके लिए स्वर्ग से प्रेम ही है द्यान जाओंगा कि प्रेम ही है कि जिसके लिए स्वर्ग से देवताओं को धर्ती पेहाना पड़ा बहुत बढ़ा बहुत चंद्रमाए बहुत बढ़ा बढ़ाओं को धर्ती पेहाना पड़ा क्योंकि रिश्टा ही तुमसे है ऐसा मेरा अग्ला बं सुनेगा स्वागाते सब्सक्राइब बहुत को तमाम महिलाएं बैटी है मैं इने परडाम करता हूँ इनने परडाम इसलिए भी करता हूँ की यह मात्री शक्ती है और इन्हें परडाम इसलिए भी करता हूं कि इतनी भारी संक्याम होने के बाद भी ये चुप चाप बेठी होई है ये बहुत बड़ी बात है ये छोटी मोटी बात नहीं सुनेगा गीत ही अच्छे बाइद बाइद कि गीत हर दम उजालों के हम गाएंगे ये अधेरे तुम्हे छुप नहीं पाएंगे गीत हर दम उजालों के हम गाएंगे ये अधेरे तुम्हें छू नहीं पाएंगे ओ मुस्कुराना सदा रूप का काम है त्याग तो प्रेम का दूसरा नाम है मुस्कुराना सदा रूप का काम है त्याग तो प्रेम का दूसरा नाम है कि तुम तो आनंद लो रौशनी का प्रिये कि तुम तो आनंद लो रौशनी का प्रिये ये न पूछो कि क्या क्या जलाना पड़ा तुम तो आनंद लो रौशनी का प्रिये ये न पूछो कि क्या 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 जलाना पड़ा क्यों कि रिष्टा ही तुम से ऐसा मेरा गौतम बुद्ध ने कहा है कि अगर आप प्रेम करते हैं किसी से अगर कोई फूल आपको पसंद है अगर आप उससे प्रेम करते हैं तो प्रेम उस फूल को तोड़ देने का नाम नहीं है प्रेम उस फूल को उस पौधे को सीचने का नाम है कि वो फूल हमेशा खिला रहे है इसको कहते है प्रेम अगला बन सुनेगा कि जिन्दगी को किसी के अधेरे में रख मैं दिवाली मनाना नहीं चाहता कि जिन्दगी को किसी के अधेरे में रख मैं दिवाली मनाना नहीं चाहता और चाहता हूं हमेशा वो खुश भी रहे मैं उसे सिर्फ पाना नहीं चाहता वो बहुत पास आने लगी थी मेरे क्या वाद है वो बहुत पास आने लगी थी मेरे इसलिए उसको सच सच बताना पड़ा वो बहुत पास आने लगी थी मेरे क्या आप तालियों में कंजूसी नहीं कर रहे हैं यह जो यह जो पीछे के लोग बैठे हुए हैं मेरे घ्याल सी क्या यह मतलब समाजबादी परड़ी या कॉंग्रेस की जो हार से कुछ निराश लोग बैठे हुए हैं क्या गीत में कविता में सामिल होई है वह लगे कि वहां आदमी हैं कोई गमले ओमले नहीं रखे हुए यह आपके गीत में इतने मगन हैं नहीं इतना भी मगन हो जाओ तालिमत बजा सब्सक्राइब को लगे कि मैंने अगर सहस्ता से और सललता से कोई बात कह दी है तो आशिरवाद चाहूंगा आपका सुनियेगा मैं इसको थोड़ा निकाल लेना चाहता हूं इससे क्योंकि एसी में मेरा थोड़ा गला खीच रहा है तो मैं अपने हिसाब से इसको एड़ेस कुछ सुना भी नहीं वो जुदा हो गया जो मिला भी नहीं क्या बात बहुत बदेशन बात कुछ कहा भी नहीं कुछ सुना भी नहीं वो जुदा हो गया जो मिला भी नहीं वा वा उसकी चाहत उसके चाहत में कुछ लुटा भी नहीं कुछ बचा भी नहीं उसकी चाहत में बरबाद हम यूँ हुए कुछ लुटा भी नहीं कुछ बचा भी नहीं हमने रो रो के वो सब लिखा हैं जिसे क्या बात है हमने रो रो के वो गीत लिखे जिने मुस्कुरा करके सब को सुनाना पड़ा हमने रो रो के वो कित लिखे जिने मुश्कुरा करके सबको सुनाना पड़ा क्यों कि रिष्टा ही तुमसे है ऐसा मेरा कित का अंतिम्बन बचा हुआ है उसको भी सुना करके फिर अस्थान लूंगा अपना सुनियेगा कि सत्य तो सत्य हूं ये बताता उँ आ पर निश्ठुर समय आजमाता यह तमाम आध्यत्मिक तमाम ज्यानवान लोग बैठे हुए हैं मुझसे अधिक जानकार लोग बैठे हुए इसलिए चरणों में पंक्तियाने विधित करता हूं सुनेगा कि सत्य तो सत्य हूं ये बताता रहा पर ये निश्ठुर समय आज माता रहा और सत्य को तो भटकना पड़ा है यहां भूलिये मत यही है वो दुनिया जहां सत्य को तो भटकना पड़ा है यहां भूलिये मत यही है वो दुनिया जहां इस तरह भी भरोसा दिलाना पड़ा इस तरह भी भरोसा दिलाना पड़ा जान की को धरा में समाना पड़ा इस तरह भी भरोसा दिलाना पड़ा बस करूं रामसरुप जी बहुत बढ़िया एक गित अब डिमांड है नहीं नहीं तुम्हार एक के बोलने से नहीं होगा इतनी बहुमत नहीं जा बहुमत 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 में पास होई एक गित सुनाता हूं आपको वो गीत दो पंक्तियों में ही आपको सांज में आ जाएगा को चुप करा लेंगी आप चाहें तो बच्चे का बाप भी चुप बच्चे का बाप भी चुप हो जाएगा तो बच्चा है और कोई बात क्या बात सुनेगा प्राइगा कि जो मेरे पास आना नहीं चाहता जो मेरे पास आना नहीं चाहता मैं भी उसको बुलाना नहीं चाहता खुद से आए हसी तो तभी ठीक है, गुद गुदा के हसाना नहीं चाहता, जो मेरे पास आना नहीं चाहता, मैं भी उसको बुलाना नहीं चाहता, पहला बन सुनेगा, नाजवान दोस्तों सुनना, अटालियाँ का समर्त नहीं हो, जहन्दना बयाए आपर, की मन की बातों को होठों पेला दीजिये, मन की बातों को होठों पेला दीजिये, क्या बात। हैं गर तो जता दीजिए प्यार ना हो तो वो भी बता दीजिए प्यार करते हैं गर तो जता दीजिए प्यार को हर को जीत को प्रेम के गीत को मैं अकेले ही गाना नहीं चाहता जो मेरे पास आना नहीं चाहता मैं भी उसको बुलाना नहीं चाहता और कुछ पंक्तिया दर्शन की रख रहा हूं आपके सामने स्वागा दर्शन मिले शांति के धाम का यदिन दर्शन मिले शांति के धाम का सिद्ध किस काम की ज्यान किस काम का यदिन दर्शन मिले शांति के धाम का सिद्ध किस काम की ज्यान किस काम का चाहे शस्त्रों से हो चाहे बिन सस्त्र के शांती ही लच्छ होती है संग्राम का चाह सस्त्रों से हो चाह बिन सस्त्र के शांती ही लच्छ होती है संग्राम का और कविता की सबसे उची पंक्ति आपको दे रहा हूं सुनेगा कि जीतना चाहता हूँ सभी से मगर मैं किसी को हराना नहीं चाहता हूँ यह प्यार है जो मेरे पास आना नहीं चाहता मैं उसको बुलाना नहीं चाहता कि एक ही रोग होता तो करता दवा एक ही रोग होता तो करता दवा क्या करूं मैं दवा क्या करूं मैं दवा जब कई रोग है और साथ में चलने वाला तो कोई नहीं मश्वरे देने वाले बड़े लोग है साथ में चलने वाला तो कोई नहीं मश्वरे देने वाले बड़े लोग है दिल जलाना नहीं चाहता इस लिए दिल जलाना नहीं चाहता इस लिए दिल किसी से लगाना नहीं चाहता बहुत-बहुत बढ़िया तरीके से आप सुन रहे हैं दो-तीन बंद और बचे हुए मैं इसके सुना देता हूं आपको सुनेगा मैंने चुकि एगी स्वाहिमान का है तो मैंने चाहत सूरज सितारों के प्रतिवी अपना स्वाहिमान वेक्त किया है सुनेगा बहिया निवेदन करता हूं पूरा ध्यान जो पूरा कंसर्ट कंसेंट्रेशन है आपका वो मेरी तरफ बना रहे सुनेगा कि गीत संगीत संटोश विश्वास है देखिये आप सब कुछ मेरे पास है गीत संगीत संटोश विश्वास है देखिये आप सब कुछ मेरे पास है और दूर जितनी है आकाश से ये धरा दूर उतना धरा से भी आकाश है ये सितारे भी धरती पे आते नहीं मैं भी अंबर पे जाना नहीं चाहता और सुनेगा कि प्रेम को प्रकट करने के तमाम तरीके लोगों के पास होते हैं लेकिन मेरे जैसा कभी अगर प्रेम अपना निवेदन करेगा तो कैसे करेगा सुनेगा कि भावनाओं को परडाम मिल जाएगा और रिष्टे को इक नाम मिल जाएगा भावनाओं को परडाम मिल जाएगा और रिष्टे को इक नाम मिल जाएगा मेरी चोटों को होठों से छुदों प्रिये मेरी पीडा को आराम मिल जाएगा बाद मरने के चंदन जो मुझे को मिले स्वर्ग ऐसा मैं पाना नहीं चाहता बाद मरने के चंदन जो मुझे को मिले स्वर्ग ऐसा मैं पाना नहीं चाहता और गीत का अंतिम बंद आपको सुना रहा हूं और दावा करता हूं कि ये गीत का जो बंद है जो गीत की पंक्तियां है ये आपको जरूर याद रहेंगे सुनेगा कि उसके चेहरे की राउनक खतम हो गई क्या बात है उसके चेहरे की राउनक खतम हो गई अब दिवानों की तादाद कम हो गई क्या बात है उसके चेहरे की राउनक खतम हो गई अब दिवानों की तादाद कम हो गई दर्द उसने जो अपना सुनाया तो फिर एक तस्वीर की आखनम हो गई दर्द उसने जो अपना सुनाया तो फिर एक तस्वीर की आखनम हो गई एक तवायफ से सब प्यार करते हैं पर कोई दुलहन बनाना नहीं चाहता एक तवायफ से सब प्यार करते हैं पर कोई दुलहन बनाना नहीं चाहता जीत है भाई जी चंदन भाई की जीत है जोर दाता लियां